A very warm good morning to all of you. आज है 27 नवंबर, तो चलिए देखते हैं अभी तक के मोस्ट इम्पॉर्टेंट current affairs. आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे अभिजीत बनर्जी की कौन सी बुक रिलीज़ हुई है, साथ में ये भी जानेंगे कि fifth world congress on disaster management कहाँ हो रहा है। वीडियो में आज जानेंगे India multi dimensional poverty index जो इंडिया पहली बार लॉन्च किया है और कौन से राज्य को कौन सा प्लेस मिला है। तो चलिए वीडियो को पूरा देखते हैं। वेज रेट इंडेक्स का बेस ईयर क्या है वो भी जानेंगे आज के वीडियो में। क्वेश्चन ऑफ द डे पहले देखते हैं। Jewar international airport is the dash largest international airport of world. और जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो फोर्थ लार्जेस्ट इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वर्ल्ड का। और ये कहाँ सेटअप हुआ है? जी हाँ, नोएडा में। नोएडा में बना है जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि fourth largest world international airport है। World performer, worst performer in urban SDG report, तो वर्स्ट परफॉर्मर है मेरठ एंड धनबाद। तो ध्यान रखें, अर्बन सी एसडीजी यानी sustainable development goal report release हो चुकी है और ये वीडियो आपको मिल जाएगा ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर में। चलिए current affairs देख लेते हैं। Question number one, which is the poorest state of India according to latest India Multinational Dimension Poverty Index? Bharat का पहला multi dimensional poverty index release होता है और इसमें सबसे ज़्यादा पुअर स्टेट कौन सा है? बिहार। तो ध्यान रखें, Bihar is the poorest state of India, ये रिपोर्ट बताती है। इस रिपोर्ट में बिहार के बाद झारखंड, फिर उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और मेघालय आता है, जो कि पांच स्टेट है जो Poorest state of India है। बिहार की बात की जाए तो 51.91% पीपल यहाँ पे पुअरेस्ट हैं। नीति आयोग ने रिलीज़ किया है India multi dimensional poverty index. इस इंडेक्स में केरला जो है वो रिचेस्ट स्टेट बताया गया है, 0.71% ही लोग यहाँ पे पुअर हैं। उसके बाद गोवा, सिक्किम, तमिलनाडु, पंजाब। और ये रिपोर्ट किसने रिलीज़ की है, ये क्वेश्चन आ सकता है। तो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 2015-16 के बेस पे ये रिपोर्ट रिलीज़ की गई है नीति आयोग के द्वारा, तो ध्यान रखें। क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं। अगर वीडियो फास्ट लगे तो प्लीज़ उसको देख ले पीछे जाकर। Who inaugurated the fifth World Congress on Disaster Management? जी हाँ, fifth World Congress Disaster Management inaugurate कर रहे हैं राजनाथ सिंह, जो कि डिफेंस मिनिस्टर हैं और वो इनोग्रेट किए हैं fifth world congress on disaster management. ये प्रोग्राम न्यू दिल्ली में हो रहा है 24 नवंबर से 27 नवंबर तक आईआईटी दिल्ली में। तो ध्यान रखें इसका थीम क्या है और ये प्रोग्राम किस पे बेस्ड था। तो इसका थीम है technology, finance and capacity for building resilience to disaster in the context of COVID nineteen. जी हाँ, बहुत ही important theme, technology, finance and capacity disaster in the context of COVID nineteen. तो कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन में खैर बहुत ख़राब स्थिति हुई है, फिनेंशियल स्थिति भी बिगड़ी है टेक्नोलॉजिकली एंड कैप, तो इसमें फिर से उसको रिकवर करने की बात की गई है। राजनाथ सिंह ने इसमें फोकस किया है सागर। सागर क्या है थोड़ा जानने की आवश्यकता है। सागर यानी security for growth for all in the region. जी हाँ, सबका ग्रोथ होना, ठीक है। और ये जो टर्म है वो एक्चुअली इंडियन ओशियन से रिलेटेड है और राजनाथ सिंह ने डिफेंस सिक्योरिटी की बात की है इंडियन ओशियन में। Question number three, which institute of India has developed the first of the kind of service in ultra pure hydrogen? देखिए, पहली बार भारत में प्रोडक्शन सेंटर बन रहा है ultra pure hydrogen plant. Ultra pure यानी बहुत ही प्योर, ठीक है, हाइड्रोजन का प्योरेस्ट फॉर्म की बात की जा रही है। हाइड्रोजन प्लांट सेटअप किया जा रहा है कहाँ? तो ये सेटअप किया जा रहा है आईआईटी बीएचयू के द्वारा। ध्यान रखें, hydrogen pure hydrogen plant, ultra pure hydrogen plant, ये जो प्लांट है वो सेटअप किया जा रहा है आईआईटी बीएचयू के द्वारा। और इसमें क्या होगा? इसमें एक्चुअली हाइड्रोजन एक्सट्रैक्शन की बात की जा रही है, हाइड्रोजन प्रोडक्शन की बात की जा रही है मिथानॉल से, ठीक है। तो मिथेनॉल एक कंपाउंड है, तो उससे प्रोड्यूस करना है हाइड्रोजन, ध्यान रखें। Question number four, non fungible token is related to. देखिए ये टर्म जो है Collins dictionary of the year 2021 choose किया गया है और ये टर्म सबसे ज़्यादा सर्च किया गया है। तो ये टर्म क्या है? Non fungible token. This term is a crypto currency term, ठीक है, क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड ये टर्म है और इसलिए सबसे ज़्यादा सर्च किया जा रहा है। नॉन फंगिबल टोकन का मतलब होता है unique digital certificate. Unique digital certificate दी जाती है जब कोई ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से बिटकॉइन खरीदता है, ठीक है। तो ये एक डिजिटल टेक्नोलॉजी है नॉन फंगिबल टोकन, एक टोकन रिलीज होता है जब आप रजिस्टर करते हो बिटकॉइन में। ये पूरा जो प्रोसेस है वो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी बेस्ड है। अच्छा, बिटकॉइन को पहली बार किसने फाउंड किया था? क्योंकि बिटकॉइन पूरे साल न्यूज़ में था तो क्वेश्चन आ सकते हैं अपकमिंग एग्जाम में। तो वो है डोरियन नकामोटो। इनका नाम याद रखें, डोरियन नकामोटो। तो ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या होता है और बिटकॉइन इसमें कैसे इन्वॉल्व है वो देखते हैं। देखिए, बिटकॉइन एक कॉइन होता है जिसको डिजिटल कॉइन कहते हैं। ये आप फिजिकल कॉइन की तरह टच नहीं कर सकते। ये डिजिटल कॉइन होता है जो ब्लॉक के फॉर्म में होता है और वो एक ऑनर से दूसरे ऑनर के पास जाता है। जैसे आपके पास 500 का बिटकॉइन है, आपने उसमें कुछ एडअप किया तो वो हो गया 501। क्योंकि ये चेंज हुआ है तो ये चेंज के फॉर्म में सेकेंड यूज़र के पास पहुंच जाएगा। फिर सेकेंड यूज़र उसको देखेगा, अच्छा 501 मिल गया मुझे, उसमें उसने किसी और भी एडअप किया कुछ और भी और 503 रुपीज़ दे दिया तीसरे को। यानी कि इस प्रोसेस में कोई भी सेंट्रल हब सिस्टम नहीं होता, ठीक है। ये डिसेंट्रलाइज सिस्टम होता है जिसमें ब्लॉक बाय ब्लॉक चेन बना होता है और लोग उस तरह से पैसे एक्सचेंज कर पाते हैं। तो डिजिटल करेंसी बिटकॉइन करेंसी से रिलेटेड है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, ध्यान रखें। Question number 5, life time achievement award by the Time magazine iconic award 2021 goes to. देखिए, Time magazine life time achievement award दिया गया है 2021 का। ये अवार्ड दिया गया है डीसी सिंघानिया। जी हाँ, सिंघानिया कॉलेज का नाम तो आपने सुना होगा, सिंघानिया ग्रुप बहुत ही बड़ी ग्रुप है। और डीसी सिंघानिया क्योंकि वो खुद भी बहुत बड़े लॉयर हैं, उनको ये अवार्ड दिया जाता है life time achievement award by Time magazine. Question number 6, what is the name of planet defence spacecraft of NASA? देखिए, कौन से नासा का प्रोजेक्ट है जिसमें डिफेंस स्पेसक्राफ्ट की बात की गई है, planet defence spacecraft, Perseverance, Lucy, DART. तो वो है डार्ट। डार्ट क्या है? डबल एस्टेरॉयड रीडायरेक्शन टेस्ट। ध्यान रखें, डबल एस्टेरॉयड रीडायरेक्शन टेस्ट। इसमें क्या होगा? देखिए, इसमें एस्टेरॉयड के पोजीशन को बदलनी जाएगी ताकि वो एस्टेरॉयड जो है वो अर्थ से टकरा ना जाए, क्योंकि अर्थ को बचाना है तो हम लोग एस्टेरॉयड का ही पोजीशन चेंज करते हैं, उसको कहते हैं डार्ट। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है नासा का, इसका फुल फॉर्म है double asteroid redirection test.
Question number seven, the Reserve Bank of India has imposed monetary penalty of what amount on Tata Communication Payment Solution? इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं एग्जाम में, क्योंकि आरबीआई ने बहुत ही ज़्यादा पेनल्टी फाइन की है टाटा कम्युनिकेशन पेमेंट सिस्टम पे। कितना? तो वो है रुपीज़ टू करोड़। टू करोड़ का फाइन लगा है टाटा कम्युनिकेशन सिस्टम पे। क्यों? क्योंकि इसने नॉर्म्स फॉलो नहीं किया है। आरबीआई का पेमेंट एंड सेटलमेंट एक्ट 2007 के अंतर्गत जो नॉर्म्स था उसका वायलेशन किया गया है टाटा कम्युनिकेशन के द्वारा, और इसलिए दो करोड़ का फाइन पे करना पड़ेगा टाटा कम्युनिकेशन को। Question number eight, NPCI has signed an agreement with Network International on acceptance of UPI in which country? जी हाँ, यूपीआई इंट्रोड्यूस कर रहा है एनपीसीआई किस कंट्री में? तो ये इंट्रोडक्शन हो रहा है यूनाइटेड अबर यूनाइटेड अरब इमिरेट्स में। यूपीआई की बात करें तो भारत में फ़ोन पे, भीम ऐप, पेटीएम, व्हाट्सअप, अमेजन पे, और ये कौन सा सिंबल है? जी हाँ, ये है जियो मनी। अभी हाल में रिलायंस ने भी इंट्रोड्यूस किया है। तो ये यूपीआई सर्विस प्रोवाइड करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, जो कि बहुत ही important question, government of India ने वेज रेट इंडेक्स चेंज कर दिया है, तो नया बेस ईयर क्या डिक्लेयर किया गया है? New base year is 2016। 2016 नया बेस ईयर है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है क्योंकि इससे पहले 1963 का बेस ईयर हम यूज़ कर रहे थे। सोचिए कितना पुराना बेस ईयर हम यूज़ कर रहे थे वेज रेट को जानने के लिए। ठीक है, तो वेज रेट को जानने के लिए अभी हाल में मिनिस्ट्री ऑफ लेबर ने नया बेस रेट इंट्रोड्यूस किया है, बेस ईयर। वो बेस ईयर कौन सा है? 2016। Question number 10, who has written the book Cooking to Save Your Life? Cooking to Save Your Life book is written by Abhijit Banerjee, जो कि नोबेल प्राइज़ विनर है। Cooking to save your life क्या है, ये बुक किससे रिलेटेड है? क्योंकि हम लोग सभी जानते हैं कि Abhijit Banerjee is a great economist, लेकिन ये जो किताब है वो इनके कुकिंग पे बेस्ड है। जी हाँ, ये कुकिंग करते हैं और जो डिफरेंट डिफरेंट फूड आइटम्स वो कुक करते हैं, क्योंकि ये बंगाली हैं तो from Bengal side, from Andhra Pradesh, he has settled in many parts of India as well as in the world. तो डिफरेंट कुकिंग के बारे में इन्होंने बताया है इस बुक में। काफ़ी इंटरेस्टिंग बुक है। क्वेश्चन ऑफ द डे यानी आज का सवाल, who won the ATP final? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, टेबल टेनिस से रिलेटेड। एपी, एटीपी फाइनल किसने जीता?
What is the ratio of women over men in fifth national health family survey? अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो इसका नोट डाउन नोट ज़रूर बना लें। National health family survey fifth में विमेन की क्या रेशियो है? अगर आपको नहीं पता है तो कल की वीडियो देखें, इसका आंसर मिलेगा आपको, और अगर नहीं मिले तो गूगल पे सर्च कर ले। Thank you to watch the video till last, और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आंसर भी ज़रूर दें। Thank you.